प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में केंद्र सरकार आजादी के उन नायकों को समाज और राष्ट्र के सामने लाने का काम कर रही है जिन्होंने देश की आजादी के लिए अपने प्राणों की आहुति दी। ऐसे ही क्रांतिवीर हैं शहीद नानक सिंह और हरबंस कौर, जिनके सम्मान में अमृतसर में मूर्ति का अनावरण कार्यक्रम आयोजित किया गया। देखिए हमारे सहयोगी ओपी यादव की एक खास रिपोर्ट।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सार्थक पहल से गुमनामी में जी रहे देश के उन क्रांतिवीरों की शहादत को समाज और राष्ट्र के सामने लाने का काम किया जा रहा है, जिन्होंने राष्ट्र रक्षा को सर्वोपरि समझते हुए अपने प्राणों की कुर्बानी दे दी। ऐसे ही राष्ट्रभक्त हैं शहीद नानक सिंह और हरबंस कौर। शहीद नानक सिंह देश के विभाजन के वक्त डीएवी स्कूल मुल्तान में 400 हिंदू परिवारों को मुस्लिम विद्रोहियों से बचाते हुए शहीद हो गए। विभाजन की त्रासदी के दौरान महज 35 साल की उम्र में विधवा हुई उनकी धर्मपत्नी हरबंस कौर अपने 8 बच्चों को लेकर किसी तरह रिफ्यूजी ट्रेन से पंजाब आई। देश सेवा का जज्बा रखने वाली हरबंस कौर ने विपरीत हालातों में संघर्ष करते हुए 5 बच्चों को आर्मी ऑफिसर बनाकर देश सेवा के लिए भेजा और बाकी बच्चों को भी बेहतर तालीम दी, जिनमें से एक लॉर्ड रमी रेंजर आज ब्रिटेन की संसद के हाउस ऑफ लॉर्ड में बतौर सांसद भारत का नाम रोशन कर रहे हैं। देश के इन सच्चे नायकों की राष्ट्र सेवा से नई पीढ़ी को प्रेरणा मिले, इसके लिए शहीद नानक सिंह और हरबंस कौर की प्रतिमा का अमृतसर में अनावरण कार्यक्रम आयोजित किया गया। कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि भाग लेने आए गुरु नानक देव विश्वविद्यालय अमृतसर के कुलपति प्रोफेसर जसपाल सिंह संधू ने देश विदेश से आए विशिष्ट जनों की मौजूदगी में मूर्तियों का अनावरण करते हुए इनकी शहादत को नमन किया। शहीद नानक सिंह और हरबंस कौर के पुत्र और ब्रिटेन की संसद के हाउस ऑफ लॉर्ड में सांसद लॉर्ड रमी रेंजर ने कहा कि मुझे गर्व है कि मेरे पिताजी ने भारत माता की सेवा करते हुए अपने प्राणों की कुर्बानी दे दी।
उन्होंने बहुत अपोज किया कि भारत की पार्टीशन ना हो। मुस्लिम लीडर को बोलते रहे कि ये दुकान नहीं जो बांट लोगे, ये माँ है, माँ को तोड़ के कोई चैन से नहीं रहेगा। अगर आप नफरत के ऊपर कोई चीज़ बनाओगे तो नफरत और के साथ ही वो आगे बढ़ेगी। बड़े वार्निंग की, लेकिन वो कहते थे पाकिस्तान का दुश्मन है, तो उनको शहीद कर दिया जब वो बच्चे बचा रहे थे।
लॉर्ड रमी रेंजर ने कहा कि वीरांगना माता जी का त्याग और कुर्बानी समाज के लिए प्रेरणादायक है। उस त्याग के लिए उनको कई पुरस्कारों और प्राउड मदर इंडियन का टाइटल भी दिया गया। कार्यक्रम में मौजूद शहीद नानक सिंह और हरबंस कौर की पुत्र वधू और ब्रिटेन में रहने वाली प्रवासी भारतीय रेणु रेंजर ने कहा कि हमारे परिजनों के त्याग को भारत माता ने जो सम्मान दिया उसके लिए हम ऋणी हैं।
शहीद नानक सिंह और हरबंस कौर की पोत्री और ब्रिटेन में रहने वाली प्रवासी भारतीय शबीना रेंजर ने कहा कि मेरे लिए ये कभी ना भूले जाने वाला प्रेरणादायी पल है। शहीद नानक सिंह और हरबंस कौर के परिजनों ने शहीदों के सम्मान में आयोजित इस तरह के कार्यक्रमों को समाज और राष्ट्र के लिए अनुकरणीय बताया। राष्ट्रीयता की भावना से युक्त इस मूर्ति अनावरण कार्यक्रम में देश विदेश से भाग लेने आए विशिष्ट जनों ने भी शहीद नानक सिंह और हरबंस कौर की शहादत को नमन करते हुए लॉर्ड रमी और उनके परिवार का आयोजन के लिए आभार जताया। अतीत से वर्तमान को जोड़कर भविष्य की पीढ़ियों को संदेश देने का माध्यम बनी इन दिव्यात्माओं के मूर्ति अनावरण समारोह से न केवल समाज को देश सेवा की सीख मिलेगी, बल्कि हर व्यक्ति के मन में राष्ट्र प्रथम की थीम के साथ शहीद नानक सिंह और हरबंस कौर की तरह देश के लिए सर्वस्व निछावर कर देने की प्रेरणा भी जगेगी।
देश।